अरे यार तीन बज़े फिल्म शुरू हो जाएगी तू क्या कर रही है बस मुझे पांच मिनट दे मैं अब भी साड़ी बदल कराती हूँ अरे बहु तू अचानक कहां जा रही है तीरी सास तुझे आवाज दे रही है अरे छोड़ना ये बुढ़िया कभी नहीं सुद्रेगी क्या हुआ माजी मैंने आपको कितनी बार मना किया है कि मुझे जाते हुए टोका मत कीजिए मैं फिल्म दिखने जा रही हूँ तू अभी चली जाएगी तो मेरे लिए खाना कौन मनाएगा बहु सुबर से भूकी बैठी हूँ अरे माजी आप कौन सा घर का काम करती हो जो आपको भूक लगी है अच्छा मुझे देर हो रही है चलना रीटा अंजली के जाती ही सीता देवी अपनी किस्मत को कोस्ते हुए सारा दिन घर में भूकी बैठी रहती है इस तर अंजली अपना बहु होने का करतव्य कभी नहीं निभाती थी वहीं दूसरी तरफ अपनी सास के खाते से पैसे निकाल के अपने शौक पूरे करती थी लेकिन सीता देवी इस उम्मिद पर थी कि एक दिन उसकी बहु सुधर जाएगी फिर एक दिन सीता देवी की जुड़वा बहन गीता देवी वहां आती है अपनी बहन को घर के काम करते हुए देख गीता देवी आग बबूला हो जाती है जो तो घर के काम कर रही है सीता देवी भावु खोकर रोने लगती है अब तुझसे क्या चुपाओ मेरी बहुरत नी बर्वी मेरी इज़त नहीं करती मजबुरी में मुझे घर के सारे काम करने पड़ते है वो तो बस सारा दिन अपनी सहली के साथ सहर सपादा करने में लगी रहती है अच्छा तो उस चिडिया के पर निकलाए तुझ इंता मत कर मैं ऐसी कई बिग्डेल बहुं को ठीक कर चुकी हूँ अब मैं इस चुडैल से निप्टूंगी तू कुछ दिनों के लिए मेरे घर चली जा मेरी बहु तेरी अच्छी देख भाल करेगी फिर दोनों बहने आपस में साडियां बदल लेती है और सीता देवी अपनी बहन के घर चली जाती है देर रात अंजली जब घर आती है तो अपने कमरे का नजारा देख उसकी आँखे फटी की फटी रह जाती है अंजली तैस के साथ अपने सास के कमरे में जाती है तभी वो देखती है कि उसके कमरे का एसी और टीवी उसकी सास के कमरे में लगा है और गीता देवी आराम से एसी की हवा खाते हुए सास बहु सीरियल का मजा ले रही है अच्छा, तो ये सब इस बुर्या की कारस्तानी है अभी इससे बताती हूँ ये सब क्या है मा जी? आपकी हिम्मद कैसे हुई मेरे सामान को हाथ लगाने की? क्यों बहु ये सारा सामान तुने तेरे पिता जी के पैसों से खरीदा है क्या? लगता है तू भूल गई के ये सारा सामान मेरे पैसों से आया है इसलिए मैं अपनी सारी चीज़े अपने कमरे में उठा लाई तुझे कोई एतराज है चल जाए यासे, सिरियल का मज़ा किरकिरा मत कर गीता की बातों का कोई जवाब नहीं बनता देख अंजली अपने दाथ पीस कर रहे जाती है अगली देन रीटा और अंजली शॉपिंग पे जाने की तयारी करती है अंजली जैसे ही अपनी स्कूटी पर बैठती है तभी गीता दिवी स्कूटी की चाबी निकाल लेती है अरे, ये स्कूटी कहा लिये जा रही है ये भी मेरी कमाय की है माजी, ये तो आप हाथ कर रही है मैं बाहर पैदल जाओंगी क्या हाँ, पैदल जा वैसे भी तुझे घूमने का शौक है मुझे नहीं देखे माजी, इस तरह मेरी सहली के सामने मेरी बेज़ती करके आप ठीक नहीं कर रही है आप मुझे अच्छी धरे जानती है बहुत भी अब कुपच्टा ना पड़ेगा अच्छा, तो तू नहीं सुधरने वाली मेरे ही घर में मुझे ही धमकी दे रही है तेरी याददाश के लिए बता दू कि ये मकान मेरे नाम पर है अब तू देख, मैं आज ही अपने बिल्लो वकिल को बुलाकर ये सारी जाइदाद अनाथालई को दान कर देती हूँ फिर तुझे एक डेला भी नहीं मिलेगा गीता की बाते सुनकर अंजली के पैरो तले जमीन खिसक जाती है अरे अगर तेरी सास ने तुझे अपनी जाइदाद से बे दखल कर दिया तब तो तुस सड़क पर आ जाएगी मैं तो कहती हूँ चुप चाप अपनी सास से माफी मांग ले अंजली हाँ तु बिल्कुल सही कहती है मेरी सास का कोई भरोसा नहीं है अरे नहीं नहीं माजी ऐसा गजब मत करिये आज के बाद मैं आपको कोई तकलिफ नहीं दूँगी और घर के सारे काम ना मैं ही कर लूँगी मैं आपको एक अच्छी बहु बन कर दिखाऊंगी कुछ दिनों के बाद ये लीजे माजी आराम से गाजर का हलुआ खाईए खुश्बू तो बहुत अच्छी है हाँ माजी वैसे मैंने सब काम कर लिया है तो मैं आपके पैर दबादू हाँ आराम से हलुआ खाईए इस तरह गीता देवी अंजली को सही रास्ते पर ले आती है अंजली को सही रास्ते आराम से हलुआ खाईए